नेक्स्ट कॉलर अमबाला से हैं ललित हमारे सास स्वागत है ललित जी जी सवाल क्या है आपका आपका अच्छा रसोल इस शरीर में चोटी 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 सी आपकी उमर कितनी है आपको एक फोटी नाइन ठोटी नाइन जी आपका ले फटी और अच्छा देखिए लेसन खूब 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 करिए अधर खूब खूब करिए और सीरा खूब खूब करिए काने में ज्ञाद़ डल्वाने लगी है एक टो यह इलाज है पैदल खूब चला करिये दूप में एक गंटा और पांच बा आधा गिराम पानी मिला के रोज गरम पानी में पी लिया करिए दिन में एक बार कम असकम तो आपकी ये बहुत टाइम लगेगा लेकिन इनका पिखलना मुमकिन है जी आजमगर से अगले कॉलर है संजे हमारे साथ स्वागते संजे जी हालो जी नमस्कार सवाल करिए जी आदाब मुझे सर्वाइचल है मेरे जले में मदलब नस्मिट गई है और मेरे दोलों हाथ काम नहीं कर रहे हैं पैर दोलों काम नहीं कर रहे हैं जेट पर पढ़ा हुआ हूँ उदरने अपरेशन करने के लिए कहा है और एक इतना ऑपरेशन कराएंगे हमें खाली आपनी उमर बता दीज़े और कब से है इतना बता दीज़े हम आपको कुछ हम आपको कुछ एकसरसाइज और कुछ दवा बताते हैं और आप थोड़ा सेयम रखना क्योंकि ये दवाएं पांच-देश दिन के बाद फाइदा कर देंगी इतना सेयम आपके अंदर होना चाहिए और रोजाना जरा सा फाइदा करेंगे तोड़ा सा जरा सा और लेकिन दो करें वेस्टन ट्वालेटी कुर्सी वाला बातरूम आपके घर में जरूर होना चाहिए आपके लिए ठीक है ये दो चीजें एक तो और एक एकसरसाइज बता रहा हूं ये देखिए ये आपको रोजाना चार मिनट करनी है ये कान अपने कंदे से मिलाना है जैसे मैं मिला र करिए आदादा मिनट करिए करिए लेकिन चार जुनी आठ मिनट होनी चाहिए ठीक है एक ही एकसरसाइज अब आपको दवा मैं बता रहा हूं कैपसूल टी केर टी फोड टाइगर कैपसूल टी केर सुबा शाम खाना चुरू करें पांच से दस दिन आप मुझसे कुछ नही कहेंगे और एक महीना जरू कहेंगे एक महीने में आपको इतना फायदा होगा कि आपको इसमनान हो जाए लेकिन अगर पूरा भी फायदा हो जा तो छोड़ना नहीं तीन चार महीने आपके तकलीव उठाईए आपके हाथ पेर खुब एक्टिव हो जाएंगे और बहुत द नीरत जी स्वागत है आपका मैं मेरा फादर का एक्सिडाइड हुआ था ठीक है उनका चालसा लोग है इंजरी हुझी तो उनकी सवाइकल में चॉट है तू, त्री, फोर और तैबिन में और इदर लंबर में 5 में है 5 और 6 में और वो शुगर के मरीज है ठीक है एज के है उ की 62 अच्छा उनके हाथ पेर काम करते हैं दोनों अच्छा उनको अगर ऐसे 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 मारा जाये तो उन्हें पता चलता है नोचा जाये तो आजकल उनको रात को बात दूम बहुत ज़दा आती है हमसे 15-16 बार जाते हैं और कभी-कभी मोशन में वरी दिख्रट आ रही है ठीक है ठीक है अच्छा देखिए उनको बहुत खयार लगते वाला आप जैसा बेटा ही चाहिए और सबर वाला इलाज है देखिए शुगर की तो दवा खाते हैं शुगर वाले कोई प्राब्लम होत जाता है वो जैतून का सिर्का अगर ती चमच के करीब अगर पिया जाए और उजाना तो शुगर कंटॉल होने लगती जिससे पिशावाना कम हो जाता है जैतून का सिर्का तीन चमच पानी मिला कर पीते हैं लेकिन मेरी नजर उनके दूसरे मज़ पर है जो बहुत एक दवा आती है जिसको गॉंद सियाह कहते हैं काला गॉंद काला गॉंद नकली भी बहुत मिलता है असली लेना है रो मेटरील लेना है बस सो दो सो ग्राम खरीद लिए दो सो ग्राम खरीद लिया तो समझ लो आपके पिता जी जब तक ठीक नहीं होंगा जब तक वो खतम नह होता ऐसा मरीजों के साथ उसका रिजल्ट है लेकिन कड़वा बहुत होता नकली बहुत मिलता असली लेना आदा गिराम सुबा आदा गिराम शाम खाने के पश्चाथ आप उन्हें बगर चर्वी के दूस से पानी से दे सकते हैं और अगर यह नहीं मिले तो आप कैपसूल टी केर सुबा शाम दे सकते हैं इसी तरह एक एक कैपसूल और बहुत खयाल लखिए अगले आइंदा पांच-छे महीने में एक बहुत अच्छे रिजल्ट आपके पिता जी के लेकिन जैसी वो चलने लगें और एक्टिव हो जाएं वो महनत का कोई काम नहीं करें बस काफी दिन तक जब तक डॉक्टर से मश्वरा ना लें ठीक होने जी असलाम लेकुम बताईए जी अस्वालीकुम स्लाम बताईए अगर हकीन साफ खेरेत हैं बड़ा उपर वाले का आइसान है आप बताई कैसे है हकीन साफ मेरे उमर 40 साल है और मेरा 50 केशी मेरा वगन है अगर मुझे क्या बीटीटीप्रवलम है तिन चार सालों के जब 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 तो यह प्राब्लम था, फैट दिलिवर है मुझे थोड़ा सा, और कितनी में पेन होता है थोड़ा सा, और गैस्ट्री का बहुत प्राब्लम है मुझे, ठीक है, तो खाना वना हजम नहीं होता जल्दी करके, ठीक हुआ, खुब खेल लगी, बहुत सारी बीमारी हैं, दो फोर बताता हूँ आपको दो, देखिए, आपको लेना है, जैतुन का सिर्का, रोजाना रात को, तीन चम्मच, छोटी चाय के चम्मच, पानी मिलाके, रात को पी के सो जाय करिए, यह आपके बी पी का खबर लेगा, और लीवर की खबर लेगा, और बहुत सारे फायदे पेट की प्राब्लम पिहल होगी, एसी डिटी, गैस, यह वो, लीवर ठीक हो जागा, तो इस अब ठीक हो जाएंगे, ऐसा मेरा तजर्बा है, और जो दर्द की पाब्लम है, उसके लिए गौन स्याह आता है, काला गौन, आदा आदा गिराम, सुबा शाम खाया करें, जल्दी भी फा अबलपुर से हमारे साथ, स्वागत है, अजय जी, हान जी, बोलिए, क्या जानना चाहते हैं? आपके दोनो हाथ दर्द रहता है जल गयते है ठीक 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 तो दावाव को बढ़ जाएं तक अपाटिम में हो गया है लेकिन जलन पहुत होती है ठीक देखिए अभी तो ताजा ताजा जला है यह जलन होगी और जब भी जलन हुआ करें तो आप बिल्कुल ठंडे पानी में या बरफ हो उसमें आप अपने हाट डाल लिए करें जो ताजे जले हैं या आज जले हैं या कभी जलेंगे या बहुत दिन होगें जले वे जलन का एक बहतरी निलाज है, कुछ भी आप उस पर लगा लें, कोई हल्दी लगाता है, कोई चूना लगाता है, कोई तेल लगाता है, कोई लेकिन जैसे ही आप अपना हाथ उसमें डाल दें ठंडे पानी में, फोर अंजलन खतम हो जाती है, इस से आपकी स्किन भी पुखता हो जाए, म बार-बार ठंडे पानी में डालने से, और इस पर आप वो आता है, कैस्टॉल ओयल, कैस्टॉल ओयल मतलब अरंडी का तेल हम आसान जबान में कहते हैं, ये लगाया करिए, तो इस से आपकी तमाम जिलन भी ये सोक लेती है, तोड़ा टाइम लगेगा, आपने इतना बरदा की चंद महीनों में आपका फायदा होना मुम्किन है. अच्छा इलाज है, स्किन का, अगर आपको ये जैतून का नमक मिल जाए, नमक जैतून, तो ये चुटकी है, इसमें जितना आता है, इतना आप पानी मिला के सुबा और शाम पिया करें. ये आपको दो चार दिन में ही फायदा शुरू करेगा, लेकिन आपको महीनों लेना पड़ेगा, अच्छा इसको एस्टेक जैतून भी कहते हैं इंग्लिश में और रसायन जैतून भी कहते हैं, ये दिन में दो तीन बार लिया जा सकता है, और ये आप लेंगे तो आपको खायदा होना मुमकिन है. जी, ग्वालियर से अगले कॉलर है, योगिंदर जी हमारे साथ, स्वागत है आपका. हान जी, टीवी का वॉल्यूम कम कर दीजे, सवाल करिए अपना. जी, जी, बताइए. जी, जी, बहुत कम उमर है. कितना दिन हो गए? जी, यादाव साथ, आपकी बात तो पहुंच गई है, अभी रास्ते में हैं, लेकिन हमारे तक पहुंच चुकी है. आप टीवी से सुनेंगे तो हमारा जवाब भी आपको बहुत देर में मिलेगा. पहुंच से सुनेंगे तो जल्दी मिल जाएगा. योगेंदर यादाव जी, ये जो शूगर का मर्ज है, इसमें अभी तक ये है, कि जिसको हो गई तो हो गई. अब जिन्दगी भर दवा खानी है, और तंदुरुस्ती से अगर जीवन चाहिए, तो वो दवा खाते रहे हैं, और परहेज भी करिए, पैदल भी चलिए, गंटा धूप में, और पाँज वार पानी भी पीजे, गरम. ये भी बहुत सहत की निशानी है, टावटी इससे भी कम होती है, लेकिन एक नस्खा ऐसा है, जो शुगर वालों के लिए एक वरदान है, जैतून का सिर्का आता है, आप तीन चमच रात को पानी मिलाकर, गलास पानी में, एक गलास पानी मिलाकर पी लिया करिए, आप हर तर जिन्दगी गुजार सकते हैं, ऐसा लगए जैसे आपको शुगरी नहीं है, ऐसा जीवन हो जाता है, इसको इस्तमाल करने के बाद, वो दवा भी खाएं जो खाते हैं, और तीन चमच सिर्का, एक बार या दो बार, पानी मिलाकर, पीना, सेहत की निशानी है.